जनपद में विधान सभा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस पार्टी के सदर ग्रामीर चौरी चौरा बांसकौ विधान सभा के प्रत्याशियों ने कलेक्टरेट पहुचकर नामांकन किया जिसके संबंध में कॉंग्रेस के प्रत्याशियों ने बताया कि चुनाव जीतने पर महानगर की सडकों को ठीक करवाया जाएगा और साथ ही ड्रेनेज सिस्टम को ठीक किया जाएगा उन्होंने कहा कि स्वास्त शिक्षा स्वास्त सही जनता को मूल भूत सुविधा उपलब्द करवाया जाएगा और साथ ही जनता को सडक पानी बिजली सहीत सभी सुविधा उपलब्द करवाया जाएगा साथी किसानों बेरोजगारों सहित सभी समस्याओं का समाधान किया जाएगा और महिलाओं की समस्याओं का समाधान किया जाएगा तथा सभी वर्गों को सम्मान करते हुए कारे किया जाएगा इस संबंध में गोरकपुर्णी उससे बात करते हुए कॉंग्रेस पार्टी की सदर विधान सभा की प्रत्यासी डॉक्टर चेतना पांडे, ग्रामीर से देवेंद्र निशाद, चौरी चौरा से जीतेंद्र पांडे, बास गाउं से प्रत्यासी पूनम आजाद ने कहा दो, पांडे, बास अबजान ने कहा, जाना निशाद मेंद्र ने कहा, जाना ने कहा जाए हुए। इसके बेंड़न कीवाओंध पाता है अजाकरी दी जो और रिफवा सुन्टे एक सुन्ट ने सिंपल अभी कच्छा देगा और आप आरोगे आप तो असके धरागे आप तो असके धरागे आप तो जाड़ा आईए पिजाएगी कर ये एक ची बात है चलिए भीया कि आप उपकान किये है जितेंद्र कुमार पांडे प्रमुक्तार रहेंगे कि नौज इसते हैं चवरी चवरा की संपूर विकास ही हमारी जिम्मेदारी है हम चवरी चवरा विकास के नाम पर चुना लड़ने जा रहे हैं और आदानी प्रियंका जी के आठ बचन को हम निभाने जा रहे हैं चवरी चवरा में किसानों की और बेरोजगारों की और चवरी चवरा की समस्त जितने भी मुद्दे हैं उस सब हमारा मुद्दा वो किसी व्यक्तिका नहीं है उस सब ही मुद्दों को हम अपना मुद्दा समझ करके वहां लड़ेंगे उसके बाद आप देखेंगे चवरी-चवरा में एक नया परिवर्तन होगा जो सब के साबने आएगा सड़क की समस्या यहां बहुत दिक्कत की है बहुत विभिन महलों में यह समस्या है और ड्रेनेज सिस्टम यहां का ध्वस्त है जमाओं की समस्या लगातार तिन-चार महने मुझे लगता है असी प्रस्त से ज्यादा चैर जेलता है महिलाओं के लिए जो ट्वालेट सुने चाहिए सारवजनिक जगों पे वो नहीं है उनको बनवाने की कोशिश रहेगी ट्रफिक व्यवस्ता को लेके काम होगा स्वास्त सुविधाओं को और शिक्षा व्यवस्ता को और बहतर करने की कोशिश होगी बाकी उसर मिलता है तो विभिन मुदों पे हमारे दल के ही प्राथिमिक्ता है इस देश के हर ब्यक्ति को न्याय मिले हर ब्यक्ति को रोजगार मिले सब को उसका हकाधिकार मिले हम कांग्रेश पार्टी के एजेंटे पर ही काम करेंगे और आप इतिहाद भी जानते हैं इस देश का आजादी के पहले कांग्रेश यह देश क्या था और सकतर साल पचतर साल जो विपच्च के लोग बोलते हैं कांग्रेश ने क्या किया आज जो भी कुछ दिख़ रहा है वो सब कांग्रेश ने किया है देश के विकास के लिए काम भीकता हो रही हैं इस्सारी दिकतों पे चाहे मच्वा समाज की बात हो, चाहे किसी भी तब्रकती हो, जिनके हक अधिकार को छीना गया है, जो कांगरे धीरए धीरे देज के लोगों को उनका हक अधिकार दे कर इस देश को एक मजबूत देश बनाने पर लगी थी, जिसको करने का काम अरेस्स की विचारा कर रही है उस विचा धारा को कम जोर करते हुए देश को मजबुति के तरफ हम लोग ले जाने का काम करेंगे पूना माजाद जीतने पे महिलाओं के लिए जो भी प्राथि मिक्ता दी गई है हम उस पर काम करेंगे और सभी वर्गों का सम्मान करते हुए सभी के लिए आगे कारेंगे जीतने पर बेरोजगारी है चाहे महगाई के लिए इसके लिए हम कारे करेंगे और अपनी सम्मानी जंता का विश्वास बनाए रखेंगे